हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए फिर से एक और kids lunch box की recipe लेके आई हूँ जो कि बहुत ही सिंपल है और tasty है, जिसमें कि हम बनाने वाले हैं pasta. बहुत ही सिंपल तरीके से, मतलब कि आप झटपट यूं ही बना लेंगे दस मिनट में यदि pasta बॉयल है तो। चलिए बिना देर के हुए recipe स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें pasta बॉईल कर लेना है और उसे इस तरीके से छान करके रख लेना है। तो ये स्टेप मैंने पहले ही कर ली थी। चलिए अब हम गैस का फ्लेम ऑन करते हैं। इसे मीडियम पर रखेंगे और इस पर ये लोहे की कढ़ाई रखूँगी जिसमें कि फ्लेवर अच्छा आता है मेरे अकॉर्डिंग। आप किसी भी बर्तन को गर्म कीजिए। उसमें एक से डेढ़ बड़े चम्मच इतना तेल गरम करना है। तेल थोड़ा ज़्यादा है, I know, आप कम भी कर सकते हैं। जब तेल गरम हो जाए आधा छोटा चम्मच इतना जीरा, आधा छोटा चम्मच इतना राई डालना है। जी हाँ, राई डालना है pasta में। साथ में जाएगा यहाँ पर आलू। एक मीडियम साइज़ के आलू को छोटा-छोटा क्यूब्स में कट करके यहाँ पर मैंने डाल दिया है। एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे आलू को फ्राई किया है। इसके बाद हम इसमें डालने वाले हैं प्याज। तो दो मीडियम साइज़ की या कहें थोड़े छोटे साइज़ की प्याज थी, जिन्हें कि इस तरीके से लंबा स्लाइस में कट करके मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और सब्ज़ी की क्वांटिटी जो है आप अपने बच्चों के टेस्ट के अकॉर्डिंग या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हम तीनों को पसंद है तो pasta मैं सिर्फ देव्यान के लिए नहीं, हम तीनों के लिए ही बनाती हूँ, तो क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। प्याज को एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो दो हरी मिर्च डाली है, साथ में गाजर जाएगी, थोड़ी सी गाजर और थोड़ी सी शिमला मिर्च डाली है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये तीनों चीज़ें ऑप्शनल है, चाहे तो डालें या स्किप करें। और आप इसके अलावा भी कोई सब्ज़ी डालना चाहें तो डाल सकते हैं। साथ में अदरक लहसुन भी डालना चाहें तो आप डालें। देव्यान पसंद नहीं करता है और मुझे भी पसंद नहीं है तो मैंने यहाँ पर नहीं डाली है। तीनों चीज़ों को मिक्स करके चलाते हुए तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लिया है। इसमें जो है शिमला मिर्च, आलू, प्याज बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्राई हो गए, एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहे हैं। आलू भी एकदम परफेक्टली कुक हो गए हैं, हमें आलू को चेक कर लेना है। इसके बाद इसमें लगभग एक चौथाई छोटा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच जितना नमक डाल देंगे और दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम अब लो कर लेंगे। मसाले इसमें और कुछ भी नहीं डालने हैं, सिर्फ ये दो ही चीज़ें डालनी है, नमक और हल्दी। लो फ्लेम पे मिक्स करते हुए तीस से चालीस सेकंड तक हमें जो है इन दोनों चीज़ों को पकाना है। देखिए एकदम परफेक्टली रेडी है। अब आप चाहें तो इसमें जो एक्स्ट्रा तेल दिखाई दे रहा है वो निकाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला, नहीं निकाला है और यहीं पर जो है pasta को इसमें डाल दिया है। pasta को भी अच्छी तरीके से यहाँ पर हम अब हम मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो है। मिक्स करते हुए pasta को तीन से चार मिनट तक जो है गर्म भी कर लेंगे। यदि आप चाहें तो एक से डेढ़ मिनट हाई फ्लेम पे भी कर सकते हैं। अब हमें ज़्यादा कुकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे मिक्स करना है। बस ये एकदम परफेक्टली रेडी हो गया है, मिक्स कर लिया है मैंने। गैस का फ्लेम बंद किया है और चलिए अब lunchbox रेडी कर लेते हैं। धनिया पत्ता मैंने नहीं डाला है, देव्यान को ग्रीन चीज़ें जो है ज़्यादा पसंद नहीं है, इसीलिए धनिया नहीं डाला है। यहाँ पे ये तीन छोटे-छोटे जो सूखा नारियल होता है उसके टुकड़े रखे हैं मैंने लंच बॉक्स में, ये देवयान के फेवरेट हैं, उसको इस तरीके की चीज़ें ज़्यादा पसंद हैं। और साथ में दो डेट रख रही हूँ, तो इस तरीके से नाइफ़ से कट करके सीड निकाल कर रखा है क्योंकि वो अभी काफ़ी छोटा है, इसीलिए मैं कोई रिस्क नहीं लेती हूँ, ज़्यादातर चीज़ें अपने हिसाब से रखती हूँ। खीरा भी देवयान की फेवरेट है तो इसे रख लिया है। और हमारी जो मेन डिश है वो रख लेते हैं, जो कि हमने बनाया पास्ता। आप इसे सिर्फ प्याज और आलू डाल के भी बना सकते हैं, प्याज आलू हल्दी नमक डाल करके, और साथ में राई जीरा तो डालना ही, बहुत टेस्टी लगेगा। आप ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। बस ध्यान रखें कि जो पास्ता है वो कुक होने चाहिए, ओवर कुक चलेंगे बस कच्चे नहीं हो। तो ये लंच बॉक्स रेडी है। चलिए अब रिव्यू की बारी आती है तो इसे देख लेते हैं हम एक बार। देवन, आज लंच में क्या है?
बाटा।
कौन खाएगा?
मैं खाऊंगा।
किसका फेवरेट है ये?
ये मेरा फेवरेट है।
थैंक यू बोलो मम्मा को।
Thank you mama.
बाय।